हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी लोग? मैं हूं pooja singh and welcome back to my channel accounting masterclass. And आज के लेक्चर से हम एक नया सब्जेक्ट स्टार्ट करने जा रहे हैं, that is economics. काफी स्टूडेंट्स रिक्वेस्ट कर रहे थे कि मैं economics स्टार्ट करूं जल्द ही, तो बस अब आपका इंतजार खत्म हो गया है। आज के इस लेक्चर से हम economics शुरू करने जा रहे हैं, राइट। और एक मैं बात भी क्लियर करना चाहती हूँ कि ये जो मैं economics पढ़ाऊंगी, ये मैं BBA, BCom, MBA, MCom, CA inter, CMA and जो डिफरेंट कॉम्पिटिटिव एग्जाम है इनके सिलेबस को ध्यान में रख के कराऊंगी। तो ये आप सभी स्टूडेंट्स के लिए काफी यूजफुल रहने वाला है, राइट। और एक बात और है, देखिए जो बेसिक कॉन्सेप्ट है ना वो नहीं चेंज होता है, वो तो सेम रहता है। जैसे अगर मैं बात करूं Micro economics या जो macro economics है, इसका जो मतलब है, ऐसा तो नहीं होगा कि बीबीए वालों के लिए इसका मतलब कुछ और है, बीकॉम वालों के लिए कुछ और है या एमबीए के लिए कुछ और है, ऐसा नहीं है, ठीक है। तो basic concept will remain same, वो एकदम सेम रहता है। और आपने नोटिस किया होगा कि मैं अपने लेक्चर्स में बेसिक कॉन्सेप्ट ही डिस्कस करती हूँ जो सारे ही कोर्सेज के लिए एप्लीकेबल होता है, ठीक है। क्योंकि एक्चुअली मेरे पास काफी मैसेज ऐसे आते हैं कि मैम बीबीए के अकॉर्डिंग पढ़ाइए या बीकॉम के अकॉर्डिंग पढ़ाइए, तो मैं बताना चाहती हूँ मैं बेसिक कॉन्सेप्ट पढ़ाती हूँ, ठीक है। तो जो बीबीए के लिए भी एप्लीकेबल है, बीकॉम के लिए भी एप्लीकेबल है, ठीक। आपको अपने सिलेबस के अकॉर्डिंग फिर मेरे चैनल पे वो टॉपिक सर्च करने हैं, ठीक है। चलिए तो फिर देखते हैं आज के लेक्चर में हम कौन-कौन से सब टॉपिक डिस्कस करेंगे। तो आज मैं सबसे पहले आपको economics का इंट्रोडक्शन बताऊंगी, economics क्या होती है ये बताऊंगी, ठीक है। उसके बाद economics के कुछ बेसिक एलिमेंट्स हैं वो हम डिस्कस करेंगे। उसके बाद मैं micro economics and macro economic ये क्या होता है इसके एग्जाम्पल के साथ समझाऊंगी और इसके बीच में आपको डिफरेंस बताऊंगी, ठीक। और लेक्चर स्टार्ट करने से पहले आपको बताना चाहती हूँ कि कौन-कौन से सब्जेक्ट हैं जो मैं अपने चैनल पे कवर कर चुकी हूँ, ठीक है, अपने यूट्यूब चैनल पे। वैसे अगर आप पुराने स्टूडेंट्स हैं तो आपको पता होगा, बट अगर आप मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा ये सारे ही सब्जेक्ट मैं अपने यूट्यूब चैनल पे कवर कर चुकी हूँ। मेरे 1000 क्वेश्चन की एमसीक्यू सीरीज है जो डिफरेंट कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए काफी यूजफुल है, ठीक है। कॉस्ट Accounting का पूरा syllabus BBA, BCom, CMA, CA inter के अकॉर्डिंग मैंने कवर किया है। क्लास 11, क्लास 12 की जो बेसिक Accounting है वो मैंने कवर की है पूरी। मैनेजमेंट Accounting पूरा कवर किया है। बिजनेस स्टैटिस्टिक पे मेरी एक प्लेलिस्ट है वो कवर किया है और बीकॉम फर्स्ट ईयर की जो एडवांस Accounting होती है वो कवर किया है। तो अभी तक यानी नवंबर 2021 तक ये सारे सब्जेक्ट है जो मैं अपने चैनल पे कवर कर चुकी हूँ। और अब मैं economics स्टार्ट करने जा रही हूँ, जल्दी economics भी इस लिस्ट में ऐड हो जाएगा, ठीक है। तो फिर चलिए, फिर चलिए आज का लेक्चर हम स्टार्ट करते हैं। Economics, Economics है क्या? ठीक है, तो economics is the branch of knowledge. Economic branch of knowledge है, या कह सकते हैं economics वो स्टडी है जिसमें हम ह्यूमन बीइंग की जो एक्टिविटी है उनकी स्टडी करते हैं। ठीक है, ह्यूमन बीइंग वो एक्टिविटी जो परफॉर्म करता है ताकि ह्यूमन बीइंग सेटिस्फाई कर सके अपनी अनलिमिटेड वांट्स को। ठीक है, यानी देखिए इच्छाएं तो अनंत हैं, इच्छाएं तो बहुत सारी हैं, तो ह्यूमन बीइंग की जो वांट्स है वो तो अनलिमिटेड है, लेकिन हमारे पास जो रिसोर्सेज हैं, ठीक है, वो तो लिमिटेड है ना। तो ह्यूमन बीइंग कैसे अपनी, अपने अनलिमिटेड वांट्स को सेटिस्फाई करता है, उनको फुलफिल करता है फ्रॉम द लिमिटेड रिसोर्सेज, अपने सीमित संसाधनों के साथ। लिमिटेड मतलब सीमित, ठीक है, लिमिटेड क्वांटिटी में है हमारे पास रिसोर्सेज, तो अपने लिमिटेड रिसोर्सेज के साथ कैसे अनलिमिटेड वांट्स को ह्यूमन बीइंग सेटिस्फाई करता है, ठीक है, uh, उसकी स्टडी, उसके लिए क्या एक्टिविटी परफॉर्म करता है, ये हम स्टडी करते हैं किसमें, economics में। ठीक, अगर हम रिसोर्सेज की बात करें, कौन-कौन से लिमिटेड रिसोर्सेज हैं, तो आपको बता दूं हमारे पास जितने भी रिसोर्सेज हैं ना, सारे ही लिमिटेड हैं। चाहे आप लैंड की बात कर लीजिए, चाहे लेबर की बात कर लीजिए, चाहे कैपिटल की बात कर लीजिए, या किसी भी दूसरी इलेक्ट्रिसिटी की बात कर लीजिए, जितने भी रिसोर्सेज हैं, ठीक है, हमारे पास सारे ही तो लिमिटेड हैं। लैंड एक लिमिटेड है, ठीक है, लेबर भी लिमिटेड है, कैपिटल भी लिमिटेड है, ठीक है, तो जितने भी रिसोर्सेज हैं वो सारे ही लिमिटेड हैं। लेकिन जो वांट्स है ह्यूमन बीइंग की वो तो अनलिमिटेड है, हमारी इच्छाएं तो कभी खत्म ही नहीं होती। ठीक है, पहले तो मोबाइल फोन नहीं था तो भी तो लोगों का काम चल रहा था, फिर धीमे धीमे मोबाइल फोन आया तो ब्लैक एंड व्हाइट वो छोटा सा मोबाइल फोन था, याद है नोकिया का आता था, छोटा सा मोबाइल फोन था, उससे भी काम चल रहा था। लेकिन मतलब वांट्स आर अनलिमिटेड. फिर ब्लैक एंड व्हाइट के बाद कलर्ड की रिक्वायरमेंट आई, कलर्ड के बाद थोड़ा सा उसमें और फीचर्स होने चाहिए, फीचर के बाद थोड़ा धीमे धीमे करते स्मार्टफोन आ गया। ठीक है, तो वही वांट्स आर अनलिमिटेड, वांट्स तो सेटिस्फाई होती नहीं है, लेकिन हमारे पास रिसोर्सेज क्या है, वो लिमिटेड है। तो किस तरीके से अपने लिमिटेड रिसोर्सेज के साथ हम अपनी अनलिमिटेड वांट को सेटिस्फाई कर सकते हैं, उसके लिए ह्यूमन बीइंग जो भी एक्टिविटी परफॉर्म करता है उसकी स्टडी की जाती है economics में, राइट। तो दिस इज economics, ये economics है। ठीक, और ये जो इंग्लिश का वर्ड जो economics है, ये दो ग्रीक वर्ड से बना हुआ है, दो ग्रीक वर्ड के कॉम्बिनेशन से बना हुआ है। ठीक है, कौन कौन से वर्ड, ओइकोस, ये देखिए ओइकोस और निमेन, ये दो ग्रीक वर्ड है जिनसे मिलके बना है economics. ओइकोस का मतलब होता है हाउस होल्ड, ये जो ओइकोस वर्ड है इसका मतलब होता है हाउस होल्ड, और निमेन का मतलब होता है मैनेजमेंट। तो जरा इनको जोड़ दीजिए तो क्या बना, मैनेजमेंट ऑफ हाउस होल्ड। यानी कोई भी हाउस होल्ड, ठीक है, कोई भी हाउस होल्ड कैसे मैनेजमेंट करता है, कैसे मैनेज करता है अपनी अनलिमिटेड वांट को फुलफिल करने के लिए, कैसे अपने लिमिटेड रिसोर्सेज को यूटिलाइज करता है, ये स्टडी करते हैं हम economics में। ठीक है, कोई भी हाउस होल्ड अपने लिमिटेड रिसोर्सेज को किस तरीके से, कितने अच्छे से ठीक है, उसको कैसे फुल्ली यूटिलाइज कर तक, करता है ताकि वो अपनी अनलिमिटेड वांट्स को सेटिस्फाई कर सके, ठीक है। तो उसकी स्टडी की जाती है economics में। तो अब मुझे लगता है कि आपको economics समझ में आ गया है क्या है। चलिए मैं एक एग्जाम्पल के साथ समझाती हूँ। देखिए जो लैंड है, अभी मैंने लैंड का एग्जाम्पल बताया, लैंड इज अ रिसोर्स, ठीक है। तो लैंड तो हमारे पास लिमिटेड है, जमीन लिमिटेड है, ठीक है। अब जमीन पे, उसी जमीन पे क्या कर सकते हैं, या तो फार्मिंग कर सकते हैं, या तो उस जमीन पे मकान बना लीजिए, या उस जमीन पे कोई दुकान खोल लीजिए, या उस जमीन पे फैक्ट्री डाल लीजिए, या और भी कई ऑप्शन है उस जमीन को यूटिलाइज करने के, ठीक है। तो किस तरीके से ह्यूमन बीइंग जो होता है अपने लिमिटेड रिसोर्स, लिमिटेड रिसोर्स यानी एक लिमिटेड जमीन के टुकड़े को किस तरीके से एक ह्यूमन बीइंग यूटिलाइज करता है ताकि वो अपनी नीड्स, अपनी जो वांट्स है उनको सेटिस्फाई कर सके, उनको फुलफिल कर सके, इसी की स्टडी करते हैं economics में, ठीक है। कोई पर्सन है, उसके पास छोटा सा टुकड़ा है जमीन का, तो वो उस जमीन के टुकड़े को किस तरीके से यूटिलाइज करता है, वो उस पर फार्मिंग करता है कि घर बनाता है कि शॉप बनाता है कि फैक्ट्री डालता है, तो किस तरीके से वो यूज करता है ताकि अपनी अनलिमिटेड वांट को सेटिस्फाई कर सके। तो उसके लिए जो ह्यूमन एक्टिविटी परफॉर्म करता है उसकी स्टडी करते हैं हम economics में, राइट। एक और एग्जाम्पल चलिए समझाती हूँ। सपोज करिए एक पर्सन है, ये तो हो गई लैंड की बात, अब जरा कैपिटल की बात कर ले। सपोज करिए एक पर्सन है, एक हाउस होल्ड है, उसके पास जो उसके महीने की इनकम है वो है पचास हजार रुपए, ठीक है। एक हाउस होल्ड है जिसके पास महीने का जो पैसा आता है वो है डिफरेंट सोर्सेज से, वो पचास हजार रुपए है, बट उनकी वांट्स तो अनलिमिटेड है। देखिए उनकी बहुत सारी ज़रूरतें हैं, उनको घर का रेंट भी देना है, ग्रोसरी भी खरीदनी है, ठीक है, बच्चों की एजुकेशन पे भी खर्चा करना है, कुछ ईएमआई वगैरह भी जा रही होगी, कुछ मेडिकल के खर्चे हैं, कुछ इन्वेस्टमेंट भी करना है, कुछ सेविंग्स भी करनी है, और कुछ कार की ईएमआई जानी है, और भी बहुत सारे खर्चे हो सकते हैं, ठीक है। तो किस तरीके से एक हाउस होल्ड अपने लिमिटेड कैपिटल को, अपने लिमिटेड जो पचास हजार का कैपिटल है, इसको किस तरीके से यूटिलाइज करता है ताकि वो अपनी अनलिमिटेड वांट्स को सेटिस्फाई कर सके। इसमें कुछ एंटरटेनमेंट पे भी खर्चा करना है, हर महीने कहीं घूमने जाना है, कुछ शॉपिंग करनी है, कुछ हॉलिडे कहीं प्लान करना है, ठीक है। तो वांट्स तो अनलिमिटेड है, लेकिन जो पैसा है वो तो लिमिटेड है ना, ठीक है। तो किस तरीके से ह्यूमन बीइंग अपने इस लिमिटेड रिसोर्स को, लिमिटेड पैसे को किस तरीके से एलोकेट करता है ताकि वो अपनी नीड्स को, अपनी वांट्स को सेटिस्फाई कर सके, इसी की स्टडी करते हैं हम economics में, राइट। तो मेरे ख्याल से अब आपको काफी हद तक समझ में आ गया होगा कि economics क्या है। तो economics is social science. Economics क्या है? ये economics की क्या है? सोशल साइंस है, जिसमें हम ह्यूमन एक्टिविटी की स्टडी करते हैं कि कैसे ह्यूमन एक्ट, कि कैसे ह्यूमन जो होते हैं वो एलोकेट करते हैं।
अपने स्कैर्स रिसोर्सेज। स्कैर्स रिसोर्सेज यानी वो रिसोर्सेज जिनकी कमी है। बेसिकली सारे ही रिसोर्सेज स्कैर्स रिसोर्सेज हैं, सारे ही रिसोर्सेज एक लिमिटेड क्वांटिटी में अवेलेबल हैं, ठीक है। कोई भी ऐसी चीज नहीं है जो एकदम अबंडेंट हो, एकदम वो कभी खत्म ही नहीं हो, ऐसा नहीं है, ठीक है। सारे ही रिसोर्सेज क्या है, वो स्कैर्स रिसोर्सेज हैं। तो economics में हम ह्यूमन एक्टिविटी की स्टडी करते हैं कि कैसे ह्यूमन बीइंग अपने स्कैर्स रिसोर्सेज को एलोकेट करता है इस तरीके से ताकि वो अपनी नीड्स को, अपनी वांट्स को सेटिस्फाई कर सके, ठीक है। एक कंज्यूमर है, ठीक है, वो कैसे अपनी नीड्स को, अपनी वांट्स को सेटिस्फाई कर सके। अगर एक प्रोड्यूसर है तो कैसे वो अपने प्रॉफिट को मैक्सिमाइज कर सके, और अगर कोई सोसाइटी है तो वो कैसे अपने सोशल वेलफेयर को मीट कर सके, मैक्सिमाइज कर सके। तो इसकी स्टडी की जाती है economics में, ठीक। तो economics अब मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गया है, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम पढ़ेंगे दो मेन एलिमेंट्स economics के। economics के दो मेन एलिमेंट, पहले क्या है स्कैसिटी, दूसरा क्या है चॉइस। दो मेन एलिमेंट्स हैं ये economics में। economics में इन्हीं दो चीजों की बात होती है। पहला स्कैसिटी। economics क्यों अराइज करता है? Because of these two thing. इन दो रीजन के कारण economics का कॉन्सेप्ट आया। पहला स्कैसिटी। स्कैसिटी मतलब कमी, बताया था ना रिसोर्सेज की कमी है, ठीक है। दूसरा क्या है चॉइस। रिसोर्सेज की कमी है तो हमें क्या करना पड़ेगा, हम अपनी सारी वांट्स फुलफिल नहीं कर सकते, हमें चूज करना पड़ेगा, चॉइस करना पड़ेगा। जैसे ये जो लैंड है, ये सारे ऑप्शन अवेलेबल हैं, ठीक है, ये सारे ऑप्शन अवेलेबल हैं, लेकिन उसी लैंड पर आप फार्मिंग भी कर ले, हाउस भी बना ले, शॉप भी खोल ले, फैक्ट्री भी डाल ले, तो ये तो पॉसिबल नहीं है ना। तो आपको चूज करना पड़ेगा, उस जमीन के टुकड़े पे आप खेती करेंगे कि मकान बनाएंगे कि दुकान खोलेंगे कि फैक्ट्री बनाएंगे, तो आपको इसमें से चॉइस करनी पड़ेगी। तो यही हम economics में स्टडी करते हैं। अब ये जो पर्सन है वो वो ऑप्शन चूज करेगा जिससे उसको मैक्सिमम सेटिस्फैक्शन मिलता है, ठीक है, मैक्सिमम मतलब एक यूटिलाइज कर सकता है जिससे अपने रिसोर्सेज को, वो ऑप्शन वो चूज करता है, ठीक है। तो economics में ये दो मेन चीजें होती हैं, एक स्कैसिटी एंड चॉइस। स्कैसिटी मतलब रिसोर्सेज की कमी है जिसकी वजह से हमें चूज करना पड़ता है, हम सारी वांट्स को फुलफिल नहीं कर सकते, हमें उसमें से बेस्ट ऑप्शन को चूज करना होता है, ठीक है। तो स्कैसिटी मैंने अभी बताया, स्कैसिटी होती क्या है। स्कैसिटी वो सिचुएशन है जहां पे क्या होता है, supply is less than the demand of the resource. यानी कोई भी रिसोर्स की आप बात कर लीजिए, हर रिसोर्स की इसकी हर रिसोर्स की क्या है, सप्लाई कम है, ठीक है। चाहे लैंड ले लीजिए, चाहे कैपिटल ले लीजिए, चाहे लेबर ले लीजिए या कोई भी दूसरे रिसोर्सेज ले लीजिए, उसकी सप्लाई क्या है, लिमिटेड है, कम है, लेकिन उसकी डिमांड बहुत ज्यादा है, ठीक है। तो इसीलिए क्या आता है, स्कैसिटी, कमी आती है। तो स्कैसिटी वो सिचुएशन है जहां पे supply is less than demand, this is scarcity, ठीक है। अब स्कैसिटी के कारण हमें क्या करना पड़ता है, चूज, ठीक है, चॉइस करनी पड़ती है, अभी बताया था ना, चॉइस करनी पड़ती है।
तो स्कैसिटी के कारण क्या आता है? स्कैसिटी के कारण हमें चॉइस करनी पड़ती है, क्योंकि रिसोर्सेज लिमिटेड हैं, इसकी वजह से हमें चूज करना पड़ता है, ठीक है, ताकि हम हम सारे ही ऑप्शन तो चूज नहीं कर सकते, ठीक है, सारे ही ऑप्शन ले नहीं सकते, हमें उसमें चॉइस करनी पड़ती है ताकि हम जो बेस्ट ऑप्शन उसमें से चूज करते हैं ताकि हम सेटिस्फाई कर सकें अपने अनलिमिटेड वांट्स को, ठीक। तो चॉइस बेसिकली होता क्या है? चॉइस वो प्रोसेस है जिसमें हम सिलेक्ट, जिससे हम सिलेक्ट करते हैं अवेलेबल लिमिटेड ऑल्टरनेटिव, जो भी ऑल्टरनेटिव हमारे पास अवेलेबल है, ठीक है, जो भी ऑल्टरनेटिव अवेलेबल है उसमें से किसी एक को या दो को जो सिलेक्ट करते हैं ना, दिस इज चॉइस, ठीक है। तो चॉइस क्यों इमर्ज होती है? क्योंकि सबसे पहला कारण है क्योंकि रिसोर्स लिमिटेड है, हमारे पास जितने भी रिसोर्सेज हैं वो लिमिटेड है, इसलिए हमें चॉइस करनी पड़ती है। और ये जो रिसोर्सेज है ना, इनका ऑल्टरनेटिव यूज है, इन रिसोर्सेज का कई, इन रिसोर्सेज के कई यूज हैं जिसकी वजह से हमें चॉइस करनी पड़ती है। जैसे एग्जाम्पल के लिए एक और एग्जाम्पल देती हूँ, जैसे सपोज करिए आपके पास दस हजार रुपए आपको मिले, ठीक है, आपको दस हजार रुपए मिले, सपोज करिए मतलब पॉकेट मनी मिली आपको दस हजार रुपए, ठीक है, तो आपके सामने तो बहुत सारे ऑप्शन हैं। आप बहुत टाइम से मोबाइल लेने का सोच रहे थे तो आप दस हजार रुपए के मोबाइल ले सकते हैं, या आपका आपके दोस्तों के साथ किसी हिल स्टेशन पे जाने का प्लान बन रहा है तो आप वहां जा सकते हैं, या आपको लैपटॉप वगैरह खरीदना है तो आप कम से कम उसका डाउन पेमेंट करके उसकी ईएमआई स्टार्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो आपके पास ऑप्शन बहुत सारे हैं, ऑल्टरनेटिव बहुत सारे हैं, लेकिन ये जो रिसोर्स है, आपको जो दस हजार रुपए मिले हैं वो तो अभी इसी महीने का पैसा है ना, ठीक है। तो रिसोर्स इज लिमिटेड लेकिन ऑल्टरनेटिव बहुत सारे हैं, तो हमें क्या करना पड़ेगा, हमें चूज करना पड़ेगा, ठीक है, हमें चॉइस करनी पड़ेगी, या तो छुट्टी मनाने चले जाओ हिल स्टेशन पे, या मोबाइल खरीद लो, या लैपटॉप खरीद लो, या इसके अलावा और भी बहुत सारे ऑप्शन होंगे, ठीक है। तो आपको इसमें से चॉइस करनी पड़ेगी। तो इसी की स्टडी हम करते हैं economics में, ठीक है। तो स्कैसिटी की वजह से क्या आता है, स्कैसिटी की वजह से आता है चॉइस। रिसोर्सेज की कमी है जिसकी वजह से चॉइस करनी पड़ती है, और चॉइस करने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, डिसीजन लेना पड़ता है। आपको डिसीजन लेना पड़ेगा, आपको समझदारी के साथ डिसीजन लेना पड़ेगा कि मेरे लिए मोबाइल ज्यादा जरूरी है कि हॉलिडे, किसी हिल स्टेशन पे हॉलिडे बनाना ज्यादा जरूरी है, या लैपटॉप खरीदना ज्यादा जरूरी है, आपके लिए क्या ज्यादा जरूरी है वो आपको डिसाइड करना पड़ेगा, आपको डिसीजन मेकिंग करना पड़ेगा। तो डिसीजन मेकिंग क्या है, ये क्यों आती है, डिसाइड क्यों करना पड़ता है, क्योंकि हमारे पास लिमिटेड रिसोर्सेज हैं और ये जो रिसोर्सेज हैं उनके क्या हैं, ऑल्टरनेटिव यूजेस, कई यूजेस हैं। जमीन पे मकान भी बना सकते हैं, फार्मिंग भी कर सकते हैं, तो कई यूजेस हैं, पर जमीन का टुकड़ा तो लिमिटेड है ना, तो इसलिए हमें चॉइस करनी पड़ती है, ठीक। तो मुझे लगता है आप काफी हद तक आपको पूरा economics का जो कॉन्सेप्ट है वो समझ में आ गया होगा। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, अब मैं आपको बताती हूँ ब्रांच ऑफ economics.
Micro economics and macro economics, ये दो ब्रांच है economics की, micro economics and macro economics. चलिए पहले Micro economics बताती हूँ। तो Micro economics क्या है? जब हम इकोनॉमिक प्रॉब्लम की स्टडी करते हैं, ठीक है, जब हम इकोनॉमिक प्रॉब्लम की स्टडी करते हैं at the level of individual, जब हम इंडिविजुअल के लेवल पे जो भी इकोनॉमिक प्रॉब्लम है उनकी जब स्टडी करते हैं, इकोनॉमिक जो इश्यूज हैं उनकी स्टडी करते हैं at the level of individual, individual के लेवल पे जब हम स्टडी करते हैं तो उसको कहते हैं Micro economics, इसको Micro economics कहते हैं। जबकि जब हम कंट्री के लेवल पे, किसी इकोनॉमी के लेवल पे एज अ होल जब किसी प्रॉब्लम की स्टडी करते हैं, किसी इकोनॉमिक प्रॉब्लम की स्टडी करते हैं, किसी इकोनॉमिक इशू की स्टडी करते हैं कंट्री के लेवल पे एज अ होल, ठीक है, तो this that is called macro economics, उसको macro economics कहते हैं। ठीक, ये बात समझ में आई? देखिए वर्ड जो माइक्रो है इसमें ये जो आई है, this I is stand for individual, ये जो आई है ये बेसिकली क्या इंडिकेट कर रहा है? इंडिविजुअल, ठीक है। ये जो Micro economics का आई क्या है, ये क्या है? इंडिविजुअल, यानी जब हम इंडिविजुअल के लेवल पे स्टडी करें तो दैट इज Micro economics. जबकि macro economics का ये जो ए है, देखिए मैंने रेड से हाईलाइट किया है, ए ये क्या इंडिकेट करता है? एग्रीगेट, ठीक है। जब हम एग्रीगेट लेवल पे यानी कलेक्टिव लेवल पे पूरी इकोनॉमी की बात करें, पूरी कंट्री की बात करें, तो वो क्या होता है? वो होता है macro economics, ठीक है। ये मैंने समझने के लिए ऐसे किया हुआ है कि आई का मतलब इंडिविजुअल, ए का मतलब एग्रीगेट, ए का मतलब एग्रीगेट, ठीक। अब ये जो Micro economics है, ये वर्ड जो माइक्रो है ये ग्रीक वर्ड माइक्रो से बना है। जो वर्ड माइक्रो है ये किससे बना है? ये ग्रीक वर्ड माइक्रो से बना है, जिसका मतलब क्या है? स्मॉल, ठीक है। जब हम स्मॉल लेवल पे, इंडिविजुअल हाउस होल्ड लेवल पे या किसी इंडिविजुअल के लेवल पे जब इकोनॉमिक एक्टिविटी की स्टडी करते हैं, इकोनॉमिक प्रॉब्लम की स्टडी करते हैं, तो वो होता है Micro economics. जैसे अगर हम डिमांड में इंडिविजुअल डिमांड की बात करें, ठीक है, इंडिविजुअल प्रोडक्शन की बात करें, किसी इंडिविजुअल हाउस होल्ड के प्रोडक्शन की बात करें, इंडिविजुअल के डिमांड की बात करें, इंडिविजुअल हाउस होल्ड के डिमांड की बात करें, प्राइस डिटर्मिनेशन, फैक्टर प्राइसिंग की बात करें, तो ये सब टॉपिक होते हैं Micro economics के, ठीक है। लेकिन अगर इसी की जगह हम पूरे नेशन की डिमांड की बात करें, पूरी जो नेशन है यानी जैसे इंडियन इकोनॉमी, पूरा जो नेशन है उसके डिमांड की बात करें, उसकी इनकम, पूरे नेशनल इनकम की बात करें, नेशनल पूरा एम्प्लॉयमेंट की बात करें, जीडीपी की बात करें, इन्फ्लेशन की बात करें, पॉपुलेशन की बात करें, तो ये क्या है? पूरे नेशन का टॉपिक है, ठीक है, ये इकोनॉमी का टॉपिक है, एज अ होल हम बात कर रहे हैं। तो ये सब जो टॉपिक होते हैं ना, ये macro economics के टॉपिक है, ठीक है। और ये जो वर्ड मैक्रो है ये किससे बना हुआ है? ये ग्रीक वर्ड जो है मैक्रो से बना है, जिसका मतलब क्या है? लार्ज। यानी हम जब लार्ज लेवल पे, बड़े लेवल पे जब हम किसी इकोनॉमिक प्रॉब्लम या इकोनॉमिक इशू को डिस्कस करें तो होता है टॉपिक macro economics का।
ठीक है। तो किसी इकोनॉमिक एक्टिविटी जो पूरी इकोनॉमी से रिलेटेड है, इकोनॉमी एज अ होल उससे रिलेटेड है, तो वो होता है टॉपिक मैक्रो इकोनॉमी का। जैसे जब हम aggregate demand of all goods and service, जब हम इंडिविजुअल डिमांड की बात करें, कोई हाउस होल्ड है या कोई इंडिविजुअल है, उसकी इंडिविजुअल डिमांड की बात करें तो वो होता है माइक्रो इकोनॉमिक का टॉपिक। लेकिन जब हम कलेक्टिव एग्रीगेट डिमांड, पूरी इकोनॉमी की पूरी कितनी की डिमांड है उसकी बात करें, तो वो होता है टॉपिक macro economics का। ठीक, और मैक्रो इकोनॉमी में क्या-क्या पढ़ते हैं, जैसे अगर नेशनल इनकम की बात हुई, टोटल अनएम्प्लॉय, टोटल एम्प्लॉयमेंट की बात हुई, या अनएम्प्लॉयमेंट की भी, टोटल अनएम्प्लॉयमेंट की बात हुई, जनरल प्राइस लेवल की, इन्फ्लेशन, जीडीपी, ये सब जो टॉपिक हैं जो पूरे नेशन की बात हो ना जहाँ पे, वो होगा macro economics के टॉपिक। ठीक, चलिए अब मैं आपको बताती हूँ कुछ डिफरेंसेस, micro economics और मैक्रो इकोनॉमी के बीच में कुछ डिफरेंसेस डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहला डिफरेंस, वैसे अगर अभी मैंने जो आपको पढ़ाया है माइक्रो इकोनॉमिक और मैक्रो इकोनॉमी का इंट्रोडक्शन, अगर वो समझ में आ गया है तो डिफरेंस भी आसानी से कर लेंगे। पहला डिफरेंस दोनों के बीच में क्या है, माइक्रो इकोनॉमी में हम स्टडी करते हैं इकोनॉमिक प्रॉब्लम को एट इंडिविजुअल लेवल, ठीक है, इंडिविजुअल फर्म के लेवल पे, इंडिविजुअल हाउस होल्ड के लेवल पे यहाँ पे प्रॉब्लम की स्टडी की जाती है। जबकि मैक्रो इकोनॉमी, इकोनॉमी में क्या होता है, मैक्रो इकोनॉमी में total economy as a whole, पूरी इकोनॉमी की प्रॉब्लम को स्टडी किया जाता है मैक्रो इकोनॉमी में। ठीक है, तो ये पहला डिफरेंस हुआ दोनों के बीच में। दूसरा डिफरेंस क्या है, दूसरा डिफरेंस दोनों के बीच में ये है, माइक्रो इकोनॉमी का पहले बताती हूँ। माइक्रो इकोनॉमी में बेसिकली हम स्टडी करते हैं डिटर्मिनेशन ऑफ आउटपुट, ठीक है, माइक्रो इकोनॉमी में हम स्टडी करते हैं determination of output and price at individual level, ठीक है, इंडिविजुअल फर्म के लेवल पे, इंडिविजुअल इंडस्ट्री के लेवल पे। तो इसीलिए जो माइक्रो इकोनॉमी होती है ना, इसको कहा जाता है, इसको थ्योरी ऑफ प्राइस भी कहा जाता है। जो माइक्रो इकोनॉमी है उसको थ्योरी ऑफ प्राइस भी कहा जाता है, ठीक है। जबकि मैक्रो इकोनॉमी में हम एग्रीगेट आउटपुट, मैक्रो इकोनॉमी जो होती है वहां पे हम एग्रीगेट कलेक्टिव आउटपुट, ठीक है, कलेक्टिव प्राइस लेवल की बात करते हैं पूरी इकोनॉमी में, इसीलिए इसको कहा जाता है theory of income and employment भी कहा जाता है। मैक्रो इकोनॉमी को theory of income and employment भी कहा जाता है, क्योंकि यहाँ पे हम कलेक्टिव इनकम की बात करते हैं, collective employment, output, price level, इसकी बात करते हैं, तो इसलिए इसे theory of income and employment भी कहा जाता है। तो ये हुआ इनके बीच में दूसरा डिफरेंस। तीसरा डिफरेंस इनके बीच में ये है कि जब भी हम माइक्रो इकोनॉमी की स्टडी करते हैं, ठीक है, जब भी हम माइक्रो इकोनॉमी के different economic problem, economic issues की स्टडी करते हैं, तो हम एज्यूम करते हैं कि जो मैक्रो वेरिएबल्स हैं, ठीक है, वो क्या है, कांस्टेंट है।
मैक्रो वेरिएबल यानी नेशनल इनकम हुआ, जीडीपी हुआ, जो नेशन के इकोनॉमी के लेवल पे एज अ होल जो फैक्टर्स है ना वो क्या है, कांस्टेंट है, उनको इग्नोर किया जाता है, ठीक है, कांस्टेंट है वो। जब माइक्रो इकोनॉमी की स्टडी करते हैं तो अज्यूम करते हैं कि मैक्रो वेरिएबल कांस्टेंट है, और जब मैक्रो वेरिएबल की स्टडी करते हैं, ठीक है, जब मैक्रो यानी नेशन के लेवल पे जब बात करते हैं तो माइक्रो वेरिएबल जो है वो हम अज्यूम करते हैं वो क्या है, कांस्टेंट है, ठीक है। जब नेशन के लेवल पे बात होगी तो इंडिविजुअल, एक दो इंडिविजुअल में अगर कोई चेंज आ रहा है तो हम उसे इग्नोर करते हैं, माइक्रो वेरिएबल मानते हैं कि वो क्या है, कांस्टेंट है। जबकि जब माइक्रो पढ़ेंगे तो मैक्रो कांस्टेंट है। तो ये इसके बीच में तीसरा डिफरेंस है। चौथा डिफरेंस दोनों के बीच में क्या है कि Micro economics में, माइक्रो, Micro economics में जो मार्केट फोर्सेस होती हैं, डिमांड एंड सप्लाई, ये जो मार्केट फोर्सेस है डिमांड एंड सप्लाई, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। किसी भी Micro economics की प्रॉब्लम को जब आप स्टडी करते हैं, ठीक है, जैसे अगर आप प्राइसिंग, प्रोडक्ट प्राइसिंग या फैक्टर प्राइसिंग, इन सबको स्टडी कर रहे हैं तो वहां पे डिमांड सप्लाई, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है। ये आ, बहुत इंपॉर्टेंट मार्केट फैक्टर है जो इन्फ्लुएंस करता है Micro economics की प्रॉब्लम को। जबकि macro economics अगर आप स्टडी कर रहे हैं तो जो गवर्नमेंट की पॉलिसी है, जैसे मॉनेटरी पॉलिसी हुई, फिस्कल पॉलिसी हुई, और भी डिफरेंट पॉलिसीज जो गवर्नमेंट की है, वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं जब आप मैक्रो इकोनॉमिक स्टडी करते हैं, ठीक है। वो डिफरेंट जो इकोनॉमिक प्रॉब्लम है उनको इफेक्ट करती है गवर्नमेंट की पॉलिसी, राइट। तो ये चार डिफरेंसेस हैं between micro economics and macro economics, ठीक। I hope आज जो मैंने पढ़ाया है वो आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अगर समझ में आया है तो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, और अगर नहीं समझ में आया है, ठीक है, कोई सजेशन देना चाहते हैं तो वो भी मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर जरूर बताइएगा, राइट। तो चलिए फिर मिलते हैं अगले लेक्चर में। अब मैं आपको बता देती हूँ कि अगले लेक्चर में हम क्या पढ़ेंगे। अगले लेक्चर में अब मैं आपको economics, आपने पॉजिटिव economics, नॉर्मेटिव economics सुना होगा, तो ये क्या होता है, इसके बीच में क्या डिफरेंस है, ये मैं पढ़ाऊंगी। और मैं आपको इकोनॉमी, ठीक है, आपने सुना होगा ना इंडियन इकोनॉमी, चाइनीज इकोनॉमी बहुत बड़ी है, ठीक है, यूएस इकोनॉमी, ठीक है, तो ये सब इकोनॉमी क्या होता है वो हम समझेंगे। सिंपल इकोनॉमी क्या है, कॉम्प्लेक्स इकोनॉमी क्या है, फिर उसके बाद तीन टाइप की और होती है इकोनॉमी, जैसे control economy, free economy, mixed economy. हमारे इंडिया में मिक्स्ड इकोनॉमी चलती है, ठीक है। तो ये सब क्या होता है, ये सारी चीजें हम अगले लेक्चर में पढ़ेंगे, ठीक है। तो चलिए फिर मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक अपना ध्यान रखिएगा, राइट। और तब तक ये जो पार्ट वन है वो पढ़ के रखिएगा, फिर हम उसके बाद सेकंड, क्योंकि एक सीक्वेंस में चलिए आपके लिए अच्छा रहेगा। और इसीलिए मैं नंबरिंग डाल दूंगी, आप लोगों ने सजेस्ट किया था कि वीडियोस पे नंबर डाल दें, तो पार्ट वन आ गया है, पार्ट टू अब मैं जल्दी अपलोड करने वाली हूँ, ठीक है। तो इसीलिए सीक्वेंस में चलिए पहले, तब तक आप पार्ट वन पढ़ के समझ के अच्छे से रखिएगा। कोई डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में लिखिएगा, ठीक है। तो चलिए फिर मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक अपना ध्यान रखिएगा। God bless you.